नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर जिस पर हम आपको बताते हैं कि किस तरहां वशी करण किया जाए किस तरहां वशी करण के माध्यम से आप किसी को अपना बना सकते हैं कोई आप से रूड गया है नाराज है या किसी से कोई काम आप करवाना तो व्यक्ती से अपना काम करा सकते हैं लेकिन यह सब आप पि कीजेगा आप咀 dent his developal शो हो कि आपको व्यक्ति Mar miracle तबी आप शच्का करन्विद्य का या किसी मी व्यश्य करन्विधि का प्रियोग कीजेगा क्या वशेकरन्विधी ऐसे होती हैं जो बहुत ही प्रěचंड होती हैं जासे जो वधी में आपको बताने जा रही है यह एक प्रचंड वशेकरन्विधी है जिसका प्रयोग अगर आप आपने गलत मन्शा से किया तो यह आगे चलगे आपको बहुत कुछ भूगतना भी पड़ सकता है, वो व्यक्ति फिर आप से दूर ही नहीं होगा, फिर आप कुछ ऐसा तरीका डूलेंगे, कि वो व्यक्ति आप से दूर हो जाए, तो इससे अच्छा यह है, कि आप पहले इस बात के लिए शौर हो जाएं, कि आप उनसे प्रेंट करते हैं, या फ चुरू करते हैं, सबसे पहले मैं आपको सामग्री ही बता देती हूं, जो सामग्री हमें चाहिए, तो दर्सकों, सबसे पहले हमें चाहिए उस व्यक्ति का इस्तमाल किया गया कपड़ा, वो कपड़ा कुछ भी हो सकता है, और हमें चाहिए एक लाल कलम, जी हां, एक लाल कल लाल मारकर कुछ भी आप ले सकते हैं जिसकी सहायता से आपको उस व्यक्ति को वश में करना है और करना क्या है आपको आपको लाल मारकर की सहायता से उस कपड़े पर उसका नाम लिखना है और नाम बहुत छोटे अक्ष्रों में लिखना है बहुत छोटे अक्ष्रों में और इस कपड़े को आपको साथ दिन तक अपने पास रखना है जी हां साथ दिन तक इस कपड़े को आपको अपने पास ही रखना है अपने से अलग नहीं करना है चाहें आप इसे अपने तकी के नीचे रखें या कहीं भी रखें जहां आपको सहूलियत हो लेकिन ये कपड़ा किस उसके बाद साथ दिन बाद इस कपड़े को बाहर कहीं ले जाकर आपको जला देना है, इसकी राख को आपको अपने पैरों से कुचलना है, अपने पैरों से मसल देना है, जैसे ही आप इसकी राख को, इस कपड़े की राख को, जले हुए कपड़े की राख को आप अपने पै बश्में करने का और ये कैसे हो सकता है इस मैंने आपको बताया लेकिन इस विधी का प्रियोग बहुत ही संभल कर कीजेगा कि ये करते वक्क कोई आपको ना रेके ना उस वक्त जब कपड़े पर व्यक्ति का नाम लिख रहे हो ना उसवक्त जब आप इस कुपड़े को जला रहे हो कि जियां दोलोज चीजों में आपको ध्यान रखना है कि आ यक आपके आसपास कोही माहों अपने घर से बाहर जाकर आपको इस कपड़े को आपकी बाते सुनेंगा – फिर आप उससे कोई काम करवाना चाहते हैं, आपके लिए कोई कारे करें, जो आप कारे उससे बोलेंगे, वो कारे वही करेंगा ऐसा ही होगा लेकिन यह तब ही फोगा जब इसे आप सही तरीका से बेखेंगे और रहना किरें साथी तरिपी के साथ, जय माता दी